अगर आप silver माइक्रो में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करे, कहां पर सेलिंग करे और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं anil आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 11-May-2023, time हो रहा है रात के बारह बज के चौंतीस मिनट और आज दिन है Thursday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी silver माइक्रो की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे silver माइक्रो की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है जून का। silver माइक्रो जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग छिहत्तर हजार पाँच सौ सत्रह रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है अठहत्तर हजार आठ सौ अट्ठासी रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है इकसठ हजार छह सौ चालीस रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव, इन सारी बातों का असर silver माइक्रो के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट 75,755 रुपीस, दूसरा सपोर्ट 74,147 रुपीस और तीसरा सपोर्ट बहत्तर हजार एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है।
पहला रेजिस्टेंस 77,939 रुपीस, दूसरा रेजिस्टेंस 78,879 रुपीस और तीसरा रेजिस्टेंस अस्सी हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है और अगर डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय है उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क सात सौ बासठ रुपये और रिवॉर्ड एक हजार चार सौ बाईस रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस छिहत्तर हजार पाँच सौ सत्रह रुपये से सात सौ बासठ रुपये नीचे यानी पचहत्तर हजार सात सौ पचपन रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा सतहत्तर हजार नौ सौ उनतालीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा अठहत्तर हजार आठ सौ उन्यासी रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा पचहत्तर हजार पाँच सौ छियासठ रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी पचहत्तर हजार सात सौ पचपन रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप चौहत्तर हजार एक सौ सैंतालीस रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क एक हजार चार सौ बाईस रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड सात सौ बासठ के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस छिहत्तर हजार पाँच सौ सत्रह रुपये से एक हजार चार सौ बाईस रुपये ऊपर यानी सतहत्तर हजार नौ सौ उनतालीस रुपये के आसपास सेलिंग करे। टारगेट रहेगा पचहत्तर हजार सात सौ पचपन रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा चौहत्तर हजार एक सौ सैंतालीस रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा अठहत्तर हजार एक सौ चौंतीस रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी सतहत्तर हजार नौ सौ उनतालीस रुपये के आसपास एवरेज करे। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप अठहत्तर हजार आठ सौ उन्यासी रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव रहेगा। सेल ऑन राइज करके चले, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में sell side target seventy five thousand seven hundred fifty five rupees और seventy four thousand one hundred forty seven rupees और seventy two thousand one hundred twenty five rupees के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान न हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखे और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करे, उसके बाद ही ट्रेडिंग करे। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।